हेलो गाइज, आज के इस वीडियो लेक्चर में डिटेल्स में डिस्कस करेंगे हम लोग कि जो टर्म्स रिलेटेड है contract एंड अकाउंट्स में। जब हम लोग tender की बात करते हैं, contract की बात करते हैं, तो उसमें बहुत ऐसा वर्ड्स आता है जिसके बारे में हम लोग नहीं जानते हैं, तो उसी के बारे में डिटेल्स में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस लेक्चर में हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। हालांकि कुछ इम्पोर्टेंट टर्म्स के बारे में हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस भी कर दिया है, तो अभी तक आपने नहीं देखा है तो लिंक आइकॉन पे दिया है, आप जा कर के आसानी से देख सकते हो। तो कुछ पाँच छः टर्म्स था जो कि हम डिस्कस कर कर दिए थे। पांच टर्म्स इम्पोर्टेंट टर्म्स था जो कि contract एंड tender की बात जब हम लोग करते हैं तो उसमें आता है इम्पोर्टेंट टर्म्स, तो उसके बारे में हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर दिया है। तो आज जो रेस्ट छः सात बचा हुआ है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सस्पेंशन ऑफ वर्क। तो सस्पेंशन ऑफ वर्क क्या होता है उसके बारे में डिटेल्स में इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। इसके बाद हम लोग जो नेक्स्ट इम्पोर्टेंट टर्म्स आएगा उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं हम लोग कि सस्पेंशन ऑफ वर्क होता क्या है। सस्पेंशन ऑफ वर्क क्या होता है हम आपको अब डिटेल्स में डिस्कस करवाते हैं। अगर कोई कॉन्ट्रैक्टर डिसाइड करता है कि कंस्ट्रक्शन वर्क को टेम्पोरली होल्ड ऑफ कर दिया जाए, तब contract सस्पेंशन हो जाता है। यह स्पेशली पेमेंट इशू के रीजन से होता है। जो कॉन्ट्रैक्टर का राइट्स होता है और कॉन्ट्रैक्टर को राइट है according to security of payment act and enforce कर सकता है। तो जब पेमेंट का इशू होता है तो कॉन्ट्रैक्टर क्या कहती है ऑनर को या किसी भी डिपार्टमेंट को कि इस वर्क को होल्ड ऑफ कर दीजिए टेम्पोरली, जब आप हमको पेमेंट नहीं कर रहे हैं। तो ये मेनली पेमेंट के इशू के रीजन से होता है। जब ऑनर कॉन्ट्रैक्टर को पेमेंट नहीं दे पाता है या डिपार्टमेंट पेमेंट नहीं दे पाता है ऑन टाइम, तो वो कॉन्ट्रैक्टर जो tender लिया है, जो एग्जीक्यूट करा रही है वर्क को, कंस्ट्रक्शन वर्क को, तो वो क्या करती है कि ऑनर को बोल बोला जाता है कि आप टेम्पोरली होल्ड ऑफ कर दीजिए इस कंस्ट्रक्शन वर्क को, ताकि जब फिर नेक्स्ट फंड आएगा वो हमें पेमेंट करके तब नेक्स्ट वर्क स्टार्ट किया जाएगा। तो ये इन्फोर्स करता है, contract इन्फोर्स करता है, किसको करता है, ऑनर को या फिर डिपार्टमेंट को, जहाँ से उसको tender मिला है वर्क को एग्जीक्यूट करने के लिए। इसके बाद ये राइट होता है कॉन्ट्रैक्टर का according to security of payment act. तो सिक्योरिटी ऑफ पेमेंट एक्ट के अकॉर्डिंग वो इन्फोर्स करता है ऑनर को या डिपार्टमेंट को कि आप हमें पेमेंट नहीं कर रहे हैं तो ये वर्क जो हम tender लिए हैं इस वर्क का एग्जीक्यूशन को टेम्पोरली, कंस्ट्रक्शन वर्क को टेम्पोरली होल्ड ऑफ कर दिया जाए। जब नेक्स्ट पेमेंट होगा इसके बाद ही वर्क को फिर से री एग्जीक्यूट कर दिया जाएगा, री स्टार्ट कर दिया जाएगा।
तो ये होता है सस्पेंशन ऑफ वर्क। अब हम लोग लैंग्वेज में देखते हैं डिटेल्स में कि सस्पेंशन ऑफ वर्क क्या होता है। If the contractor is not fulfilling the requirements according to drawings and specification during execution of work, तो एक कंडीशन ऐसा भी आता है कि जब कॉन्ट्रैक्टर फुलफिल नहीं करता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं if the contractor is not fulfilling the requirements according to drawings and specification during execution of work, अगर कोई कॉन्ट्रैक्टर फुलफिल नहीं कर पाता है रिक्वायरमेंट्स अकॉर्डिंग टू ड्राइंग्स, जो ड्राइंग्स का रिक्वायरमेंट्स होना चाहिए ड्राइंग्स में एंड स्पेसिफिकेशन हो, होना चाहिए वर्क कंस्ट्रक्शन वर्क का एग्जीक्यूशन करने के लिए, तो कॉन्ट्रैक्टर अगर फुलफिल नहीं कर पाता है तो इस कंडीशन में वर्क को सस्पेंड कर दिया जाता है, मीन्स सस्पेंशन ऑफ वर्क होता है, सस्पेंशन ऑफ वर्क कर दिया जाता है, कॉन्ट्रैक्टर का सस्पेंशन कर दिया जाता है वर्क का। तो एक कंडीशन ये भी होता है। अब नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं, then the work can be suspended and contractor is informed in writing about the suspension of work. तो अगर डिपार्टमेंट के द्वारा किया जाता है वर्क का सस्पेंशन, तो उस कंडीशन में कॉन्ट्रैक्टर को राइटिंग में, राइटिंग मतलब रिटर्न में दिया जाता है कि आपका वर्क जो है वो सस्पेंड कर दिया जाता है कुछ डे के लिए, आप पूरा जो रिक्वायरमेंट्स है एग्जीक्यूशन ऑफ वर्क का उसको फुलफिल, क्राइटेरिया को फुलफिल करेंगे तब फिर से स्टार्ट कर दिया जाएगा। Then the work can be suspended and contractor in is informed in writing about the suspension of work, और सस्पेंशन ऑफ वर्क के बारे में उसको रिटर्न में कॉन्ट्रैक्टर को लिख के दे दिया जाता है कि वर्क का सस्पेंशन हो गया है। तो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, now to carry out this work new tender are invited. और कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर कॉन्ट्रैक्टर के पास फुलफिल क्राइटेरिया कॉन्ट्रैक्टर अवेलेबल नहीं है उनके पास, सपोज अगर इंस्ट्रूमेंट्स जो यूज होना है, कंक्रीटिंग इक्विपमेंट है, जो इक्विपमेंट है वो अगर स्पेसिफिकेशन के साथ उसके पास अवेलेबल नहीं है, वो स्पेसिफिकेशन के स्पेसिफिकेशन के साथ वर्क नहीं कर पा रहा है, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि न्यू टेंडर इनवाइट कर दिया जाता है उसी वर्क को एग्जीक्यूट करने के लिए। तो आपको समझ में आ गया होगा कि सस्पेंशन ऑफ वर्क क्या होता है और इसका क्या यूज है टेंडर एंड कॉन्ट्रैक्ट में। तो नेक्स्ट जो रिलेटेड टर्म्स है वो है सबलेटिंग ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। तो सबलेटिंग ऑफ कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है इसके बारे में डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि सबलेटिंग ऑफ वर्क का होना क्या ज़रूरी है कॉन्ट्रैक्ट एंड टेंडर्स में। तो ये सब sublease is a process of A sublease is a process of renting out a property to a third party by a tenant for a time period of the lease contract of the existing tenant. तो क्या कहता है कि सबलेटिंग ऑफ contract क्या होता है कि कभी-कभी क्या होता है कि सपोज अगर बहुत बड़ा कंस्ट्रक्शन वर्क है, एग्जाम्पल में अगर आपको बता दें कि एन एच थर्टी थ्री का कंस्ट्रक्शन करना है, तो एन एच थर्टी थ्री का कंस्ट्रक्शन जब हो रहा है तो अगर 250 किलोमीटर तक कंस्ट्रक्शन वर्क करना है तो उसके अंडर में बहुत सारी कॉन्ट्रैक्टर क्या करती है, ले लेती है। अगर national highway authority of India ये वर्क करा रही है, N H A I national authority of India, तो इस कंडीशन में क्या होता है कि बड़ा कॉन्ट्रैक्टर जो होता है वो छोटे-छोटे कॉन्ट्रैक्टर को छोटा-छोटा वर्क, पेटी वर्क डिस्ट्रीब्यूट कर देता है कि इस वर्क को आपको करना है और इस वर्क तो कुछ-कुछ डिस्टेंस पे, जैसे 250 किलोमीटर तक कंस्ट्रक्शन करना है नेशनल हाईवे का, तो इस कंडीशन में पचास किलोमीटर तक दूसरे को दे दिया गया, फिर 60 किलोमीटर तक दूसरे कॉन्ट्रैक्टर को दे दिया गया। हालांकि पूरा कंस्ट्रक्शन वर्क का मैनेजमेंट तो जो tender लिया है, जो एग्जीक्यूट करा रहा है वही करेगा, लेकिन कुछ-कुछ पेटी वर्क करने के लिए दूसरे कॉन्ट्रैक्टर को, छोटे-छोटे कॉन्ट्रैक्टर को दे दिया जाता है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं सबलेटिंग ऑफ contract. तो अब लैंग्वेज में देखते हैं कि सबलेटिंग ऑफ contract क्या होता है। Subletting means letting out a portion of the main work by the main contractor to sub contractor to carry out that portion of the work. तो यहाँ पर भी सेम चीज़ है कि subletting means letting out a portion of the work, main work. तो जो मेन वर्क है उसका एक पोर्शन किसी छोटे कॉन्ट्रैक्टर को दे दिया गया, फिर दूसरा पोर्शन किसी छोटे कॉन्ट्रैक्टर को दे दिया गया, तीसरा पोर्शन किसी छोटे कॉन्ट्रैक्टर को दे दिया गया। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, subletting of contract. Means sub contract भी इसको हम लोग बोल सकते हैं। अगर कहीं पर बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन हो रहा है तो 6 स्टोरी बिल्डिंग है और उसमें से फाउंडेशन से लेकर के रूफ तक, रूफ कंक्रीटिंग तक काम करना है, इसके बाद कॉलम बीम का वर्क करना है। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि छोटे-छोटे कॉन्ट्रैक्टर को अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स का वर्क करने के लिए, एग्जीक्यूट करने के लिए contract दे दिया जाता है, बड़ा कॉन्ट्रैक्टर दे दिया जाता है। अगर एल एंड टी कंपनी कहीं पर कंस्ट्रक्शन वर्क कर रही है, बिल्डिंग बना रही है, तो उस कंडीशन में एल एंड टी कंपनी छोटे-छोटे कंपनी को, छोटे-छोटे कॉन्ट्रैक्टर को पेटी वर्क करने के लिए, वर्क का एग्जीक्यूशन करने के लिए contract दे देती है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं सबलेटिंग ऑफ contract. तो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, such a transfer of whole portion of work is not permissible unless the owner और डिपार्टमेंट गिव्स रिटन अप्रूवल। तो ये जो अप्रूवल होता है तो ये छोटा छोटा पेटी वर्क जो दूसरे कॉन्ट्रैक्टर को दे दिया जाता है, छोटा छोटे कॉन्ट्रैक्टर को बड़े कॉन्ट्रैक्टर के द्वारा, तो डिपार्टमेंट एंड कॉन्ट्रैक्टर के बीच, ऑनर के बीच अप्रूवल किया जाता है। जो कॉन्ट्रैक्टर ट्रांसफ़र कर रहा है छोटे कॉन्ट्रैक्टर को, तो उसके बीच अप्रूवल किया जाता है, एग्रीमेंट कराया जाता है कि हाँ हम इस कॉन्ट्रैक्टर को अपना वर्क एग्जीक्यूट कराने के लिए, करने के लिए दे दिए हैं। तो नेक्स्ट नेक्स्ट टॉपिक है हमारा एक्स्ट्रा आइटम। तो एक्स्ट्रा आइटम क्या होता है वो हम लोग देखते हैं। Due to unforeseen difficulties and sometimes due to negligence while preparing plans and design, it becomes necessary to make additions and alteration during the execution of the work. कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ नेग्लिजेंस आ जाता है, डिफ़िकल्टी आ जाता है, जिसके वजह से एक्स्ट्रा वर्क्स करना पड़ता है, एक्स्ट्रा आइटम हम लोगों को यूज भी करना पड़ता है एंड एक्स्ट्रा वर्क भी करना पड़ता है। इसका एग्जांपल आपको हम बताते हैं। सपोज यहाँ पर सपोज अगर यहाँ से हमारा कोई रोड का कंस्ट्रक्शन करना है और ये रोड इधर से आ रही है और यहाँ पर किसी का घर है, तो वो घर टूटना है, तो ये घर वाले बोल रहे हैं कि नहीं हम इस घर को टूटने नहीं देंगे। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि यहाँ पर थोड़ा सा टर्नओवर हमको करना पड़ता है। तो टर्नओवर करने में यहाँ पर सारा कुछ गवर्नमेंट के द्वारा कर दिया गया है, गवर्नमेंट अप्रूवल कर दिया है कि यहाँ से फिर ये घर इस इसका जो बिल्डिंग है, जो ऑनर है यहाँ पर, तो वो बोल रहे कि नहीं हम यहाँ पर बनने नहीं देंगे। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि यहाँ पर एक्स्ट्रा वर्क करना पड़ जाता है, तो हमको वर्क भी ज़्यादा करना पड़ेगा एंड मटेरियल भी ज़्यादा यूज करना पड़ेगा एंड टाइम भी टेक टाइम टेकन भी ज़्यादा लगेगा। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि बहुत सारा डिफ़िकल्टीज आ जाती है, तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एक्स्ट्रा आइटम। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लैंग्वेज में भी due to unforeseen difficulties and sometimes due to negligence while preparing plans and design it becomes necessary to make additions and alterations during the execution of the work. तो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, there are two types of extra item, one which forms a part of the contract and other supplementary to the contract. तो यहाँ पर दो टाइप से होता है एक्स्ट्रा आइटम, एक होता है one which forms a part of the contract and other supplementary to the contract. एक contract का पार्ट होता है, एक सप्लीमेंट्री टू द contract होता है। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टर्म्स है Escalation of cost. ये बहुत इंपॉर्टेंट है tender एंड contract के लिए। तो contract एंड account का ये tender चैप्टर बहुत ही इंटरेस्टेड है, तो अभी तक आपने नहीं देखा है बहुत सारा वीडियो लेक्चर, तो देख सकते हैं आप, लिंक आइकन पे दिया है। तो Escalation of cost क्या होता है वो हम लोग देखते हैं।
Escalation clause should be made applicable in respect of this contract where the estimated cost of the work put to the tender in more than 5 lakhs and the operative period of the contract is more 12 including approved no penalized extension. तो escalation of cost क्या होता है कि made applicable in respect of this contract where the estimated cost of work put to tender in the more than 5 lakh. जब tender का cost 5 लाख से ज़्यादा होता है and the operative period of the contract is more 12 months including approved no penalised extension, तो cost जो है वो एक्सटेंशन नहीं किया जाता, ज़्यादा cost वो बढ़ाया नहीं जाता है। सपोज अगर 5,000 करोड़ का कोई tender है और उसमें से आपका cost 5,000 करोड़ से ज़्यादा आ रहा है तो उस कंडीशन में एस्केलेशन ऑफ cost नहीं होगा। तो यहाँ पर एस्केलेशन ऑफ cost का मीनिंग यही है। Both the condition of cost of work and the period of work should be fulfilled. तो नेक्स्ट हमारा है Arbitration. तो Arbitration क्या होता है उसके बारे में डिटेल्स में देखते हैं। A method of settling the dispute between owner and contractor और department and it is called arbitration. कभी कभी क्या होता है कि अगर कहीं पर tender इनवाइट किया गया है, नोटिस इनवाइट tender किया गया है, तो वर्क का एग्जीक्यूशन करने के लिए जो कॉन्ट्रैक्टर है तो वो तो ले ही लिया, लेकिन कंडीशन कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि ऑनर एंड कॉन्ट्रैक्टर के बीच में झगड़ा स्टार्ट हो जाता है। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि कोई थर्ड पर्सन उस झगड़ा को सुलझाने का काम करता है। तो जो सुलझाने का काम करता है उसी को वो जो पूरा मेथड है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Arbitration. A method of settling the dispute between owner and contractor और department and it is called arbitration. तो नेक्स्ट पॉइंट है the person who settles such dispute is called arbitrator. Means कि दो, एक कॉन्ट्रैक्टर है एक ऑनर है, और उन दोनों के बीच में किसी रीजन से झगड़ा स्टार्ट हो गया, किसी टकराव स्टार्ट हो गया है, तो कोलाइड हो रहा है, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि कोई थर्ड पर्सन उन दोनों के बीच में झगड़ा को मैनेज कर देता है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Arbitration. एंड जो झगड़ा को सुलझा देता है उसको हम लोग बोलते हैं आर्बिट्रेटर। तो क्वालिटी, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा quality of arbitrator. The arbitrator should be a person of long standing experience. तो जो आर्बिट्रेटर है वो लॉन्ग स्टैंडिंग एक्सपीरियंस होना चाहिए, impartial and acceptable to both the parties. और ऐसा होना चाहिए कि जो ऑनर है एंड कॉन्ट्रैक्टर है दोनों की दोनों उसका बात सुन सके। ऐसा नहीं है कि जो कॉन्ट्रैक्टर है उसका बात वो सुन ले और ऑनर उसका बात सुने ही नहीं, दोनों जो है दोनों का बात मानना चाहिए। मीन्स जो आर्बिट्रेटर है उसका काम क्या है कि जो आर्बिट्रेटर बोल रहा है तो वो ऑनर भी सुनेगा एंड कॉन्ट्रैक्टर भी सुनेगा, तभी यहाँ पर दोनों के बीच में झगड़ा सुलझ जाएगा। तो इसी को हम लोग बोलते हैं quality of arbitrator. The arbitrator should be a person of long standing experience, impartial and acceptable to both the parties. He should have knowledge of rules, procedures and law. और उसके पास कॉन्ट्रैक्टर एंड tender के बीच का क्या जो ऑनर है, जो tender इनवाइट किया है, नोटिस इनवाइट किया है tender, तो इसके बीच जो झगड़ा हो रहा है तो कॉन्ट्रैक्टर का क्या रूल है एंड tender का क्या रूल है उसको पता होना चाहिए। किसको? आर्बिट्रेटर को, तभी वो झगड़ा को सुलझा सकता है। तो इस ये क्वालिटी ऑफ आर्बिट्रेटर होना चाहिए, क्वालिटी ऑफ आर्बिट्रेटर इसी टाइप का होना चाहिए। अब नेक्स्ट जो पॉइंट है वो हमारा Liquidated डैमेज। तो Liquidated डैमेज क्या होता है वो हम लोग देखते हैं। कभी-कभी जो कॉन्ट्रैक्टर tender लेता है और वर्क को एग्जीक्यूट करवाता है तो लॉस हो जाता है और अपने कंपनी को सामान को बेच कर पे करना पड़ता है। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि Liquidated डैमेज क्या होता है कि जो कॉन्ट्रैक्टर है वो contract tender लिया और एग्जीक्यूट करा रहा है वर्क को, लेकिन जो अमाउंट रहता है वो सारा अमाउंट्स खर्च करने के बाद भी उसका tender का जो वर्क होता है, जो टारगेट रहता है tender का, वो कंप्लीट नहीं हो पाता है। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि उसको लोन लेना पड़ता है और लोन जो लेता है कॉन्ट्रैक्टर तो वो लोन को चुकाना पड़ता है, चाहे वो जैसे भी, या तो अपना कंस्ट्रक्शन कंपनी को ही बेच दे या किसी भी तरीके से उसको पे करना पड़ता है अमाउंट और कंस्ट्रक्शन वर्क कंप्लीट करना पड़ता है, क्योंकि उसके पास, और ऐसा इसलिए होता है कि जो इंस्ट्रूमेंट है वो सही तरीके से नहीं होता है एंड जो लेबर का स्किल्ड है वो सही तरीके से नहीं होता है। तो unskilled labour and standard equipment use नहीं होने के रीजन से Liquidated डैमेज होता है। तो Liquidated डैमेज क्या है कि जो कॉन्ट्रैक्टर का लॉस होता है तो वो अपना लोन लेकर के वर्क को कंप्लीट करता है। अब लैंग्वेज में देखते हैं, it is an amount of compensation payable to the owner और the department by a contractor due to delay in construction. The contractor shall pay to the owner और department the sum mentioned in the tender are liquidated damage for such default and not a A penalty for every day, और पेनाल्टी वो जमा नहीं करता एवरी डे। इसका रीज़न क्या होता है कि जब Liquidated डैमेज होता है तो वर्क का डिले होने लगता है। It has no relation with the actual damage and forms an uncertain figure as compare to actual damage. Next point है the liquidated damage are not recoverable in case of delay in giving the possession of land, time limit is not mentioned in the contract, delay due to extra item of work. और ये इसलिए होता है, Liquidated डैमेज इसलिए होता है कि एक्स्ट्रा आइटम जो होता है वो वर्क का एक्स्ट्रा आइटम जो अभी हम डिस्कस किए, इसी के रीजन से वो वर्क का डिले होता है और Liquidated डैमेज होता है। तो Unliquidated डैमेज क्या होता है वो हम लोग देखते हैं। Contract के उल्लंघन के कारण जो नुकसान होता है तो उसके लिए कॉन्ट्रैक्टर को फिर से अपना फी जमा करना पड़ता है, तो उसी को हम लोग बोलते हैं Unliquidated डैमेज। अब लैंग्वेज में देखते हैं, it is an ordinary damage having relation with the actual damage done. It is an ordinary damage having relation with the actual damage done. तो आप समझ गए होंगे ये पॉइंट क्या कर रहा है। It will increase with the increase in damage and vice versa. Unliquidated damage are sum of money then can not be foreseen as assessed by a fixed formula. Unliquidated damages are determined by court and it is established by a जज और जरी। तो उम्मीद है आपको ये पूरा टर्म समझ में आ गया होगा। तो आज के लेक्चर में इतना ही, फिर नेक्स्ट लेक्चर में न्यू टॉपिक के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।